नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। दिव्य कुंभ, भव्य कुंभ। प्रयागराज में मकर संक्रांति से शुरू हुआ कुम्भ मेला महाशिवरात्रि पर समाप्त हो रहा है। शिवरात्रि को आखिरी स्नान पर्व था और इसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ी। पृथ्वी पर लगने वाला दुनिया का ये सबसे बड़ा मेला कुंभ इस मायने में महत्वपूर्ण रहा कि इसकी भव्यता, गंगा की निर्मलता, साफ सफाई की पूरी दुनिया में चर्चा रही। कुंभ मेले का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 दिसंबर 2018 को गंगा पूजन कर किया था। उसी दिन 450 साल बाद ऐतिहासिक अक्षयवट और सरस्वती कूप खोलने की भी घोषणा की गई थी। इस कुंभ मेले में देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भी पहुंचे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी संगम में स्नान किया और गंगा आरती की। यही नहीं, उत्तर प्रदेश सरकार के तो सभी मंत्री एक साथ कुंभ नहाने पहुंचे और साथ ही प्रदेश के इतिहास में पहली बार कैबिनेट की बैठक राजधानी लखनऊ के बाहर प्रयागराज में हुई। कुंभ मेले ने उत्तर प्रदेश को तो बहुत कुछ दिया ही, इस मेले के लिए खासतौर पर प्रयागराज को एयरपोर्ट और एक नया रेलवे स्टेशन भी मिला। कुंभ मेला इस कदर रोशनी में नहाया रहा कि दुनिया आश्चर्यचकित रह गई। हर स्नान पर्व पर एक साथ ढाई से तीन करोड़ लोगों का आ जाना और बिना किसी समस्या के स्नान पर्व का निपटना, बेहतरीन सुविधाओं वाली टेंट नगरी, विभिन्न अखाड़ों के शाही स्नान, उनकी पेशवाई और अखाड़ों की चहल पहल तथा आचार्य महामंडलेश्वरों की शानो शौकत, पंडालों में गूंजते वैदिक मंत्र, घंटे घड़ियाल, सुंदर झांकियों को देखने के लिए लगी लाइनें, नागा बाबाओं को हैरत से देखती भीड़, पहली बार किन्नर अखाड़ा जो लगा है उसके आचार्य महामंडलेश्वर से आशीर्वाद लेने के लिए लगी भक्तों की भीड़, हठ योगियों के हठ को आश्चर्य से देखते लोग, ठंड के बावजूद खुले आसमान के नीचे डेरा जमाए सुबह का इंतजार करते श्रद्धालु, घाटों पर साफ सफाई और लोगों की सुरक्षा के लिए तैनात सुरक्षाकर्मी, जल पुलिस की चौकस निगाहें, स्नान पर्वों पर स्नानार्थियों पर फूल बरसाते हेलीकॉप्टर, पुलिस और प्रशासन के लोगों का लखनवी अंदाज में स्वागत करते लोग, हर 50 कदम पर कूड़ेदान की व्यवस्था, जगह-जगह बने शौचालय, अस्पताल, एटीएम, खोया पाया केंद्र आदि हर तरह की सुविधाओं वाला यह महाकुंभ पर्व वर्षों तक याद रखा जाएगा। इस कुंभ मेले में लोगों ने वह दृश्य भी देखा जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संगम में आस्था की डुबकी लगाने के बाद अक्षय वट की पूजा की, बाद में बड़े हनुमान जी के दर्शन किए और फिर कुंभ में स्वच्छाग्रहियों के पैर धोए। इन्हीं सफाई कर्मियों ने दिन रात मेहनत करके कुंभ में स्वच्छता की ऐसी मिसाल कायम की जो दुनिया में पहले कभी नहीं देखी गई। मोदी ने कुंभ के दौरान स्वच्छाग्रहियों के पैर धोकर न सिर्फ उनका आशीष ग्रहण किया बल्कि एक संदेश भी दिया। इस दौरान सफाई कर्मचारी कुर्सियों पर बैठे थे जबकि प्रधानमंत्री नीचे एक पटरे पर बैठे थे। इसके अलावा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भी संगम तट पर पूजा पाठ किया और गंगा आरती कर विश्व कल्याण की कामना की। राष्ट्रपति ने साधु संतों से भी मुलाकात की। राष्ट्रपति ने संगम नोज से भी महिर भारद्वाज की प्रतिमा का बटन दबाकर अनावरण किया और राष्ट्रपति कोविंद कुंभ में आने वाले देश के दूसरे राष्ट्रपति हैं। इससे पहले प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उन्नीस सौ तिरपन में कुंभ मेला में आए थे। कुंभ मेला में यात्रियों की निशुल्क सेवा के लिए लगाई गई 500 से अधिक शटल बसों ने गत सप्ताह एक साथ परेड कर विश्व रिकॉर्ड बनाया। इससे पूर्व सबसे बड़े बेड़े का रिकॉर्ड अबू धाबी के नाम था, जहां दिसंबर 2010 में 390 बसों ने परेड कर रिकॉर्ड बनाया था। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अधिनिर्णायक ऋषिनाथ ने बताया कि परेड के लिए 510 बसें लगाई गई थी, जिसमें 7 बसें मानक के अनुरूप नहीं चल सकी, 503 बसें मानक के अनुरूप चली। और कुंभ मेला यहाँ पर हुई धर्म संसदों को लेकर भी सुर्खियों में रहा, क्योंकि जनवरी और फरवरी माह के दौरान अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए साधु संतों ने जोरदार जोरदार आंदोलन चलाया हुआ था। इसके अलावा कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शशि थरूर की एक टिप्पणी कि इस संगम में सभी नंगे हैं को लेकर भी भारी विवाद हुआ। लेकिन कुल मिलाकर देखा जाए तो ये कहा जा सकता है कि पिछले कई आयोजनों से यह आयोजन बहुत बेहतरीन था। लगभग 45 किलोमीटर के दायरे में बसाई गई कुंभ नगरी में यदि दो माह में 25 करोड़ से ज़्यादा लोग आएं और बिना किसी असुविधा के स्नान और पूजन करके जाएं तो यह अपने आप में बड़ी उपलब्धि है। इतनी बड़ी संख्या में एक साथ लोगों के आने से यहाँ के लोगों को बड़ी संख्या में रोजगार भी मिला और उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था को जोरदार फायदा हुआ है। रेल, विमान, यात्री बसों की सुविधाएं बेहतरीन रहीं। यही कारण रहा कि इस बार जब वाराणसी में प्रवासी भारतीय सम्मेलन हुआ, उसके बाद बड़ी संख्या में प्रवासी भारतीयों ने कुंभ में स्नान किया तो यहाँ की सुविधाओं की तारीफ करते नहीं थके। खुद Prabhasakshi की टीम ने कुंभ मेले में लंबा समय बिताया और गंगा मैया की जय के उद्घोष के बीच हर व्यक्ति, चाहे वो साधु हो या श्रद्धालु, मोदी और योगी की तारीफों के पुल बांधते हुए दिखे। वाकई एक दिव्य और भव्य तथा श्रेष्ठ आयोजन के लिए केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार और उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार को बधाई।